प्रद्यूमिश्रमा पैरलल वर्ल्ड भी साथ में चल रहा है ऐसे में आज कल एक चीज बहुत देखी जा रही है जिसको देखते हुए हमने और प्रद्यूम्ड ने गहन चर्चा की और हम लोगों ने सोचा कि आज इसी मुद्दे पर क्यों ना बात कीता है क्यों ना चर्चा कीता है मुद्दा है हीरो किसे बनाए सलमान खान को हीरो बनाए या शारुक खान को हीरो बनाए या कंगना रनावत को हीरो बनाए जिनका नाता ही दरसल विवादों से रहता है कंगना रनावत ट्वीट कर देती है कि इसमें हम लोगों को लड़ाई करनी चड़े यह से ऐसे करें ट्वीट करती हैं जो लोग ऐसे इन्सात्मक बाते करें जो लोग negative बाते करें उनको ही रो बनाए या फिर उनको ही रो बनाए जिससे देश को आगे बढ़ने के लिए उनको ही ने पूर यह ही जिस तरीके से आब बता रहे हैं खासकर अभी अगर रीसेंट मुद्धे की बात की जाती है रीसेंट टॉपिक जो कंगना का लगातार चलता हुआ आता है कि वो ट्वीट कर देती है ऐसे मैं पायल का भी देखा जाता है कि जहां पर वो अपने समर्थन में लोगों को लाने के अलग अलग तरीके टूइट यहां पर उनके द्वारा किये जाते हैं तो ऐसे में जो आज के यंग्स्टर हैं वो इस चीज़ पर खासकोर के ध्यान देते हैं कि जिस तरीके से ट्वीट किये जाते हैं आम तो पर चाहे वो हिंसक हो या फिर अपने समर्थन में हो जिस भी प लेकिन जो लोग सरत पर रहते हैं, आर्मी के जवान हैं, इतनी कठन परिस्तितियों में वहापर रहते हैं, ये भी नहीं पता कि दिन किस तरीके से होगा, रात किस तरीके की होगी, आगए आने वाली परिस्तित ही क्या हो जाएगी, ऐसे मैं वो लोग इतनी जदो जहत करते है क्यों कि हमारे देश को सुरक्षित रखा जा सके लेकिन उन लोगों को कोई भी रोल मॉडल नहीं मानता है और उनके जैसा बनने की इच्छा भी कोई यहाँ पर इतनी जाहिर नहीं करता है लेकिन हर किसी को सलमान खान बनना है, शारुक खान बनना है क्योंकि उनके पास fame है उनके पास पैसा है तो उस चीज से आजकल जो यंग्स्टर है वो attract हो जाते हैं लेकिन वो चीज ये भूल जाते हैं कि जो सरवत पर रहते हैं जो काईदे के और असलियत में हमारे हीरो है उनको यहाँ पर इज़त नहीं दी जाती है यहाँ पर देखो बीते कुछ दिनों में हमने चीजे भी देखे हैं भारत ले जनसंक्या तर असल बहुत जाते है और सोशल मेडिया के यूजर्स भी उतरे ही जाता है अगर यहाँ पर कोई गाली यासे शब्द का इस्तमाल भी करता है तो उसके पीछे भी लागों भी उमार पड़ती है बताती है कि हाँ यह बड़ा कूल लगा है यह फैशन में हो गया है जो दारुपी के बत्तमीजी करता है जो सरे रहा धर पे घुसके बत्तमीजी करता है तो ऐसे लोगों को लोग जो हीरो सबस्ते हैं वो इनकी चीजों को अपनी लाइट में डेवलप करेंगा अपनी लाइट में इनेहरेट करते हैं वो चब इस तरह की चीज़ें समाज में लोग सादू बने बड़े महंत बने और इनों ने जो पीट पीछे जो चीजे करी वो जो बाद में निकल कर सामने आए वो इनकी आइडिलोजी दिखाता है तो ऐसे लोगों को जो लोग फॉलो करते हैं जो लोग मानते हैं उनकी जिन्दगी में भी कितना नेगेटिव इंपक्ट पड़ता है बिलकुल जिस तरीके से आप बता रहे हैं आपने कभीर सिंह का जिकर किया तो मैं अपने दर्शकों त इसका नाम था उड़ता पंजाब जहाँ पर खोले तोर पर नशे का कारूबर दिखाया गया था तो जब ऐसी चीजे थाली में परोसी जाती है युवाओं को तो युवा तो अपने आपी ऐसे दल्ल में फस जाएंगे जहाँ पर नशे की बात हो या फिर इस तरीके की हरकत नहीं है आप वेब सीरीस की बात ले दीजी आज कल तो वेब सीरीस का जमाना चल रहा कावेंदर इस तरीके हमने कल भी जिकर किया था और वेब सीरीस के जमाने में तो खुले आम वाइलेंस किया जाता है खुले आम गोली चला दी जाती है खुले आम किसी को भी उठा लिया में real heroes जो होते हैं वो ही होते हैं और उन लोग को हमें हमेशा salute करना चाहिए क्योंकि चाहिए एक पुलिस कर्मी से लेकर एक बड़ी post का दिकारी जो देश के लिए कुछ कर रहा है वो वाकई में real hero है ना कि ऐसे लोग जो उड़ता पंजाब कभीर सिंग में ऐसी चीज दर्शाते हैं जो लोगों की मानसिक्ता पर गहरा प्रवाब छोड़के जाती है जो बिलकुल आप इस तरीके से बात की hero वाली context पर असली hero दरसल कौन है तो एक नाम का जिक्राज बहुत जरूरी मेरे हिसाब से बगता है अजीर दोबाल जी का अजीर डोबाल जी असली hero है उन्होंने देश के लिए जो किया है वो heroism है वो hero का काम होता है ना कि वो जो फलाने से tweet कर देना फूहड सी बाते लिग देना वो hero नहीं हो सकते वो अपना काम कर रहे है वो दरसल एक जैसे हम लोग है हम लोग अपना काम कर रहे है हम लोग मेडिया के नाते अपना काम कर रहे है वो लोग actors हैं, वो लोग अपना काम कर रहे हैं और कुछ लोग होते हैं जो गलत काम भी करते हैं दूसरे काम की आड़ में, वो भी अलग चीज है लेकिन यहाँ पर अगर hero की बात करें hero term अगर किसी के लिए use होना चाहिए तो ऐसे लोग के लिए होना चाहिए बिल्कुल जिस तरीके से आपने जिकर किया अजीर डोबाल जी का आपने जिकर किया तो ऐसे में सबसे बड़ी बात तो यह हो जाती है पाकिस्तान में 7 साल लाहॉर में रहे सबसे बड़ी बात तो यह हो जाती है कि एक agent के तोर पर अगर आप किसी भी दूसरे मुल्क में जाते हैं तो अगर आप वहाँ पकड़े जाते हैं तो आपकी जिंदगी बचना नमुम्किन के बरावर हो जाता है लेकिन उन्हों ने इतने बड़ी काविलियत इतने बड़े होसले के साथ महाँ पर गए और देश की सुरक्षा के लिए वो वहाँ पर अजीट डोबाल जीगा सबसे जिकर होता है क्योंकि उनके उनका एक्सपिरियंस है उसके बेस पर यहां पर काम किया जाता है चाहे वह आई बी में रहे हो चाहे वह रहे हो तो काभिल यह तारीफ वह शक्षियत है अपने आप में और ऐसे मैं उनसे प्रेंटना लेनी चाहि छीट को यही पॉइंक था आज हमारी चर्चा का हम लोग इस समझाना चाहते थे कि यूथ जो है किनको देखे किनको फॉलो करे किनके जू नक्षे कड़ जिसको बोलते हैं उनको देखकर उस पर चले क्योंकि अगर हम लोग जल्ध दिसा में जाते हैं तो हम dit हम निए जंद इसलिए इसके लिए में एक वर्ड का यूज करना चाहएं तो इसके लिए एक वर्ड का यूज़ करना चाहएं तो यह इसको आप समझ लिए एक इतना बड़ा एक्टर, हिट एक्टर, सुसाइड कर लेता है, तो समझे जिन्दगी में कितनी परिशानिया होती हैं, तो ऐसे लोग जो हैं, उनको देखकर, आखे बंद करकर फॉलो नहीं करना चाहिए, बलकि फॉलो करना चाहिए जो असली हिरोज हैं, जिन्होंने इस देश के लिए काम कि आप आराम से सो रहे हैं, क्योंकि वो लोग सरदों पर खड़े हैं, तो ऐसे लोगों को हीरो मानना चाहिए, ऐसे लोगों के हमेशा फॉलो करना चाहिए, और ऐसी सीख आगे बढ़ानी चाहिए, अपनों बच्चों को देनी चाहिए, कभी भी आख बंद करकर मेरी नजर मे प्रद्यून और आप से जिस तरीके के हमारी चर्चा रही है कभी भी आख बंद करके ऐसे लोगों को फॉलो नहीं करना चाहिए कि जिनको फॉलो करते करते आप किसी बड़े गड़े में गिर जाए बिल्कुल जिस तरीके से मेरे सयोगिन आपसे बताया कि ऐसे लोगों को फॉलो नहीं करना चाहिए जहां पर आप चलते जा रहे हैं लेकिन आगई यह भरोसा नहीं है कि वो गड़ा कितना गहरा हो सकता है अगर आप गड़े में फस जाते हैं तो भार निकलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है तो देश के हित के लिए काम केजिए देश के लिए सोचिए ऐसे लोगों से इंस्पायर होई है जो वाकई में काबिल हैं और देश के हित के लिए काम कर रहे हैं फिलाल के लिए इतना ही बने रही है नीजोल इंडिया के साथ नमस्कार